नमस्कार हेलो अप्रिवन एस्पीडो इस्पर्मा के बारे में कुछ मेहत्वपूर जानकारी मैं आप सभी के साथ में शेयर करना चाहता हूं मैं डॉक्टर लोकिंद्री डिपीएच वीएच मैं शुमें पैते चिकित चकूं और सोशल मीडिया पर अभी फिलाल में काफी सार प्रावलम्स भी क्रियेट कर सकती है किसे लेनी चाहिए कैसे लेनी चाहिए किसे नहीं लेनी चाहिए और कब लेनी चाहिए कब नहीं लेनी चाहिए कौनसी कौनसी बिमारियों में इसके यूजिस हैं बहुत सारी जानकारी इस वीडियो में आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ फ्रेंड सर्कल में जहां पर भी आप वाटसप फीजबूक इंस्टागाम ट्वीटर जहां भी आप सेयर कर सकते इस वीडियो को जरूर शेयर करें एस्पिडो इस्पर्मा यह सच है कि जो मैडिसन है यह अक्सिजन को बढ़ाता है लेकिन किन पिसेंट्स को यह लेना चाहिए इसका थोड़ा सा हमें ध्यान रखना होगा सबसे पहले यह समझ लेते हैं कि यह कौनसे कौनसे कंडिसन में इसके यूजिस होते हैं और कब इसे हमें यूज करना चाहिए यह महामारी जो अभी वैश्वक महामारी इस कंडिशन में हमारी लिए कोई भी मैडिसन एक रामबाड है लेकिन उसके साथ में हमें यह सारी ची कर में किसी पिसंट का नुक्षान कर बैठे ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि दिखिए यह जो बैश्विक महमारी है महामारी जो चल रही है यह सवी को अफेक्ट कर रहे हैं चाहिए वो किसी भी बर्ग का बेखती हो ना तो यह पैसे वाले को देख रही है ना यह चोटे गरीब को देख रही है ना मिडल किलास को देख रही है सब के लिए वराबर हैं दूसरी बात अगर हम अपने मन से हार जाते हैं किसी भी चीज़ से तो एक बहुत ही सुंदर बाग क्या है मन के हारे हार है मन के जीते जीत बहुत सुंदर बाग क्या है जिसने भी बनाया है जिसने भी लेखा है बहुत अच्छी चीज एक दुनिया को मैसेज है मन से कभी नहीं हारना है हमें मन से अगर हमां हार गए किसी भी चीज के लिए तो समझ लिजेगा कि आप हर तरीकी से हार चुके है कुरुना का डर कैसे बाहर निकाले दिखिए जाना तो सभी को है जाना तो इस दुनिया से सभी को है लेकिन अपनों के साथ में कुछ जादा लंबे समय दे बक्त बिताना या उनके साथ शहियो करना ये सबसे बड़ी चिनोती है जाना तो सभी को है कुरुना तो एक बहाना है लेकिन अगर अपनों के साथ में लोगों की साहिता करते अगर उनकी साहिता हो जाए तो अपनों के साथ में कुछ बक्त अगर जादा बिताना हो तो घर से बाहर नहीं जाना है इस वात को आप याद रखें कोशिस करें जितना बचाओ हम कर सकते हो उतना बचाओ करें Aspidusperma किन किन बिमारियों में यूज होता है समझ लेते हैं दिखिए Aspidusperma करता क्या है और इसका mother tincture use हमें करना है तो इसके uses जो है Aspidusperma के यह लंग्स के अंदर Especially अगर बात करें कि जो respiratory centers हैं जो हमारे brain में होते हैं उनको activate करता है अगर oxidation slow है oxidation कम है oxidation में कोई obstruction है तो ऐसी situation में उस obstruction को हटाता है respiratory center के activate करनी के दौरा उनके साहता करनी के दौरा तो respiratory centers को यह activate करता है दिन उसके बाद में जो वहां पर restriction है उसको धीरे धीरे हटा देता है कार्डियक अस्थमा कार्डियक अस्थमा होता है जिनको Heart की problem होते है कई वार patients को कई वार patient को liver की problems होती है और symptoms उसको अस्थमा के आते हैं तो ऐसे situation में भी उस patient को बहुत ही अच्छे और opioid की medicine है यूरेमिक अस्थमा मतलब की यूरिया बढ़ने की बजर से जिन पेसेंट्स को यूरिया बढ़ जाता है उन पेसेंट्स को अगर Aspidusperma mother tincture form में या 200 potential में दिया जाता है तो बहुत ही कमाल की results उस patient में हमें देखने को मिलते हैं इसके अलाबा जिन पेसेंट्स को respiratory paralysis होता है यानि उनके lungs जो है वो धीरे-धीरे काम करना बंद कर देते हैं कम करते चले जाते हैं या जो respiratory system है वो धीरे-धीरे अल काम करना कम करता चला जाते तो ऐसे situation में भी बहुत अच्छे उप्योग हैं अगर regulatory stenosis है तो ऐसी situation में भी इसके भी बहुत अच्छे उप्योग है Thrombosis अगर किसे patient को है pulmonary thrombosis है तो ऐसे situation में भी इस patient के लिए बहुत ही उप्योगी medicine है बिमारियां में बहुत अच्छे उप्योग हैं और यह एक लंग्स का टॉनिक है यानि कि लंग्स की सभी बिमारियों के लिए लगवर लगवर अस्थमा COPD और सांस लेने में तकलिफ होना और ऑक्सिजन धीरे-धीरे कम होते चले जाना आवस्ट्रिक्शन होने के कारण ब्लेड के अंदर ऑक्सिजन प्रॉपर मात्रा में ऑक्सिजन की मात्रा नहीं मिल पाती है तो ऐसी सिचुएशन में ऐस्प्रिस्पर्मा बहुत कमाल की रिजर्ट्स देती है इसके साथ में जिन पेसेंट्स को सांस लेने में कई बार तकलिफ होती है थोड़ा बहुत अगर क लंग्स पेरलेसिस होते चले जा रहे हैं और नजाने लंग्स की कफी सारी बीमारियां जिन में एस्पिडोस्परमा का यूज किया जाता है इसके साथ में कुछ और भी महत्रपूर्ची समझेगा कि दिखिए होमियोपेथी में कुई भी मेडिसन या कोई भी मेडिसनल सिस्टम के गरम बात करें बिदाओ डॉक्टर कंसर्टिशन की मेडिसन का यूज नहीं करें क्योंकि क्या होता है कई वार की पिसेंट्स को सिम्टम्स कुछ और आ रहे हैं मेडिसन के सिम्टम्स कुछ और आ रहे हैं तो याद रखें कि पिसेंट्स को मेडिसनल ज अलग हो गया और आपका इलोपेथी में अलग हो गया तो तीनों मेडिस्टम जो है थोड़ा-थोड़ा अंतर है आयुरुवेदा होमेपेथी के अगर बात करें तो ज्यादा अंतर नहीं है क्योंकि जो मेडिसन एस्परमा हम पेड़ से बना रहे हैं उसमें आयुरुवेदा म मेडिसन बनाए जाता है तो आयुरुवेदा और खोमेपेथी सम्थिंग सम्थिंग बहुत ही करीब हैं और एक ही चीज है आप इस चीज को याद रखें लेकिन मेडिसन बनाने का जो सिस्टम है वह थोड़ा सा अलग है बाकि जो मेडिसनल बनाई जाती है वह पेड़ हुआ है तो अस पर्यूब हाका कैसे यूश करना है असमय को यूश करना जिस बहुत आसान है दस से पंद्रा बूने या फिर ऐसे से जिनको तकलीफ ज्यादा है वो 15 से 20 बूने आदे कप पानी में नॉर्मल पानी होना चाहिए फिरेज का तो बिलकुल भी नियों होना चाहिए नॉर्मल पानी जिसको 20 से 15 बूने आप उसमें आदे कप पानी में मिलाईएगा और उस पिशन को दिन में दो बार सुबह एंश कि इस दवाई को यूज नहीं किया रहे क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि सिंटोमेटिक मेडिसन यूज की जाती है कई बार इंडिविजुलाइजिशन के तौर पर मेडिसन यूज की जाती है तो यह अलग-अलग मेडिसनल सिस्टम के तरीके होते हैं पिसेंद की उम्र पिशेंट कितने दिन से बीमार है काफी साथी चीजें प्रभाव डालती है मेडिसन पर ट्रीटमेंट पर तो इस चीज को थोड़ा याद रखें बेदाव डॉक्टर कंसर्टेशन एस्परिस्पर्मा यूज नहीं करें यह मेरी आपको सला है वीडियो अच्छा लगे तो लीढाइब करें इस वीडियो को जाधास ज़्यादा लोगों तक शेर करें करें अपने दोस्तों के साथ में फैबली मेंबर्स पर यहां आप से रिव शेयर कर सकते हैं है मैं फीर मिलता हो उंडितारे किसी नई वीडियो में तब तक लिए नमस्कार थैंक्स बोचिंग है है मन के हारे हार है मन के जीते जीत नमस्का थैंक्स वोचिंग है बनाइश जीए